कभी बहुत समय पहले एक जंगल में मेहनती और परिश्रमी हिरण रहता था। वह हमेशा समय गुजारता था जंगल के हर कोने को छानते हुए और सभी जानवरों की मदद करता था। वह एक बहुत ही ईमानदार और निष्ठावान हिरण था। एक दिन जंगल में भयानक एक शेर आया। यह शेर अत्यंत भयानक और क्रूर था। वह जंगल में डर और हाहाकार फैलाता था। जब जंगल में अचानक अत्यंत शोर शराबा मच गया तो सभी जानवर चिंतित हो गए। जंगली शेर जानवरों को डराने आया था। हर कोई डर के मारे अपने अपने घरों में छिप गया। इस शोर को सुनकर हिरण भी डरकर भागने की कोशिश करता हुआ जंगल में भाग गया। शेर ने जंगल के सभी जानवरों को धमकाकर बताया कि अब वह जंगल का राजा है और सभी को अपनी शरण में आना होगा। हिरण ने भी इसे सुना और शेर की दहाड़ सुनकर वह बहुत चिंतित हुआ। वह सोचने लगा कि शेर अब जंगल में सभी का आतंक बन गया है। हिरन ने सभी जानवरों के साथ मिलकर शेर को हराने की और उससे छुटकारा पाने की योजना बनाई। उन्होंने शेर को सबक सिखाने का निर्णय लिया। हिरन के साथ सभी जानवरों ने मिलकर काम शुरू किया। मेहनती हिरण ने तत्परता और साहस से भरपूर होकर शेर के खिलाफ लड़ने का निर्णय किया। वह अपनी मेहनत और समझदारी से शेर को हराने की कोशिश करने के लिए तैयार था। दिन बीतते गए। मेहनती हिरन ने खरगोश, चूहे और जमीन में खोदने वाले जानवरों को एक बड़ा गड्ढा खोदने के लिए कहा। सभी ने मिलकर कुछ ही दिनों में एक बहुत बड़ा खड्डा खोद दिया। उस गड्ढे को घास ढक दिया और शेर के आने का इंतजार करने लगे। सभी जानवरों को एक साथ देख शेर ने उन पर हमला किया। सभी जानवर इधर उधर भागने लगे। तभी हिरन शेर के सामने आया और उसे अपने पीछे भागने लगा और उसे उस खड्डा के पास ले गया। और आखिरकार शेर उस गड्ढे में जा गिरा और सभी जानवर बहुत खुश हुए। और आखिरकार एक दिन हिरण ने शेर को मात दी। हिरण ने बुद्धिमत्ता से शेर को हरा दिया। जंगल में सुकून और शांति फिर से वापस आ गई। सभी जानवर फिर से खुश और सुरक्षित महसूस करने लगे। इस तरह मेहनती हिरण ने अपनी मेहनत और संघर्ष से सफलता प्राप्त की और जंगल में सबको एक संदेश दिया कि हार नहीं मानना और मेहनत से हर मुश्किल को पार किया जा सकता है।
इसी तरह हमें भी अपने जीवन में मेहनत और दृढ़ संकल्प के साथ अपने लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए प्रयास करना चाहिए। मुश्किलों से नहीं डरना चाहिए, बल्कि उनका सामना करना चाहिए और उन्हें पार करने की क्षमता रखनी चाहिए। इस मेहनती हिरण की कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि कभी-कभी हमें संकट में भी आत्मसंघर्ष करना चाहिए। हमें हार नहीं माननी चाहिए और सच्ची मेहनत और साहस से हम किसी भी मुश्किल को पार कर सकते हैं। इसी मार्गदर्शन के साथ हमें हमेशा संघर्ष की भावना और प्रतिबद्धता से अपने लक्ष्यों को हासिल करने का प्रयास करना चाहिए।